क्या आपके मसूडों में से खुन निकलता है, कभी-कभी मसूडों में सूजन हो जाती है, साथी साथ, खाना खाते वक्त बहुत जादा तकलीफ होती है, हमारे जब मसूडे होते हैं, उनमें धर्द होता है, सूजन के कारण, या वहाँ से जब खुन निकलता है, खुन बहता ह तब क्या आप जानते हैं कि इस condition को क्या कहते हैं या इसे हम कैसे ठीक कर सकते हैं नहीं तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि इस दिक्कत को हम क्या कहते हैं या इसके कारण क्या होते हैं जिसकी वज़े से हमें खाने में दिक्कत होती है मूँ चलाने में दिक्कत होती है, सबसे पहले तो हम बात करते हैं कि इसके कारण क्या होते है, जब मसूडों में खूण आने लगता है, दर्द होता है, सूजन होती है, सबसे पहले आता है low vitamin C, जब हमारे शरीर के अंदर vitamin C की मातरा कम होने लगती है, तो उसकी वज़े से हमारे जो मसूड़े होते हैं वहाँ पर बहुत जावत तकलीफ होती है, खून आने लगता है, सूजन हो जाती है, दर्द जादा होता है, विटामिन C अगर कम होगा तो तातों से संबंदे दिक्कते जाता होती है, मसूड़ों में परियाक हम कह सकते हैं कि वो ठीक स काम नहीं करते, ब्लड वहाँ से निकलना स्टार्ट हो जाता है, दूसरा रीजन आता है अनहेल्दी डाइट, हम खाना ठीक से नहीं खाते हैं, जो हमारे डाइट है वो अनहेल्दी यानि कि पॉस्टिक आहार हम लेते ही नहीं है, हरी सबजिया हम नहीं खाते, या ऐसे फल दाट टूपने लगते हैं, तब भी ये दिक्कत हमें बन जाती है, साधी साथ संकेन आइस, जब हमारी आखे दसने लगती है, तो उसकी वज़ा से दिक्कत हो जाती है, और हमारे मसूडे सूजने लगते हैं, हमारे मसूडों में खून आने लगता है, वो सिर्फ और सिर्फ इ स्कर्वी ही एक ऐसी कंडिशन है, जहां पर हमारे मसूडों में से खून आता है, मसूडों में से हमें तकलीफ जादा होती है, मसूडों में से हमारे सूजन आ जाती है, दर्द बहुत जादा होता है, खाना खाते वक्त तकलीफ होती है, तो उसे हम स्कर्वी कहते हैं, अब बा करूं नीमू में भी होता है, वस्मी में भी होता है, तो ऐसे फल हमें ज़्यादा खाने चाहिए, जब विटामिन C की कमी होने लगती है, साथी साथ विटामिन C के Supplements भी Market के अंदर अवेलेबल हैं, जिनको हम ले सकते हैं, जब हमें Fruit से यानि कि फल आहार से प्रॉपर विटामिन C नहीं मिलता है, विटामिन C नहीं मिल पाता है हमारे शरीर को, तब डॉक्टर सजेस्ट करता है कि विटामिन C Supplements लें, जैसे हमेशा ध्यान रखें, जब आप कोई Supplements लिनने जाते हैं, तो उससे पहले एक बार डॉक्टर से सला चरूर ले लें, डॉक्टर जो आपको सजेस्ट करें, उसी का सेवन करना आप शुरू करें, तो इसी तरीके की More Updates के लिए बने रहे हैं, फामेसी इंडिया लाइप के साथ, फामेसी इंडिया लाइप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और जुड़े रहे हमारे साथ ने टेस्ट अपडेट्स के लिए, जहां पर आपको शरीर से सम्मदित सारी बिमारियों के बारे में आपको बताया जाएगा, कै कैसे हो जाती है, क्या उसके मुख्यकरान कारण होते है, क्या उसके प्रमुक कारण होते है, साथ उसे मेडिकल टम में क्या कहा जाता है, उससे कैसे ठीक किया जा सकता है, तो वो सब आपको यहां पर संपूर जानकारी वीडियो के अंदर मिलेगा, तो इसी तरीके की मोर and thanks for watching.